नमस्कार दोस्तों, जैसा कि लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कंट्रोल के साथ फंक्शन कीज आप लोगों को कंप्लीट करवाई थी। आज उसी के आगे का पार्ट है। हम लोगों ने अभी तक फंक्शन कीज में F1 से F12 तक सारी फंक्शन कीज कंप्लीट की हैं विदाउट एनी की। Then फिर शिफ्ट के साथ आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। शिफ्ट के बाद कंट्रोल के साथ F1 से F12 हो चुका है। अब कंट्रोल शिफ्ट को मैं आप लोगों को आज बता रहा हूँ। कोशिश ऐसी करेंगे कि आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है कंट्रोल शिफ्ट भी आज हो जाए और साथ में इस लेक्चर में अल्टर के साथ फंक्शन कीज भी कंप्लीट हो जाए। Then इसके बाद फिर आगे का जो लेक्चर रहेगा, आज के इस लेक्चर को थोड़ा सा लंबा करते हुए, थोड़ा सा बड़ा करते हुए, कोशिश है कि 45 मिनट या एक घंटे में कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद कल आप लोगों को कंट्रोल के साथ ए टू जेड जितने भी शॉर्टकट्स होते हैं वो सारे कंप्लीट करवा देंगे। कंट्रोल शिफ्ट के साथ ए टू जेड अल्फाबेट्स में टोटल 26 26 जो लेटर्स होते हैं वो आप लोगों को कवर करवा देंगे, ताकि आप लोग के आने वाली एग्जाम में जल्दी से जल्दी ये सिलेबस कंप्लीट हो। तो CPCT के लिए आवश्यक ये जितने भी शॉर्टकट्स मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ, CPCT हो या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम दूसरी अदर कोई भी हो, सभी में इनमें से कोई सा भी शॉर्टकट्स पूछ सकते हैं। ये नहीं हो, होता है कि फंक्शन की में से आएगा या कंट्रोल की पूछेंगे या कंट्रोल शिफ्ट वाले अल्फाबेट्स पूछ लेंगे, ऐसा कोई पक्का किसी को पता नहीं है। सारे ही शॉर्टकट इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोगों को सभी पे वर्किंग करना है। आप लोगों के पास अभी भी CPCT 7 और 8 तारीख को है नेक्स्ट मंथ में, तो आपके पास अभी काफी समय है। आप लोग चाहें तो डेली इनकी प्रैक्टिस करके इसको अच्छे से याद कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, कंट्रोल शिफ्ट में लिखा है F3, F1, F2 से अभी कुछ नहीं होता, F3 से शुरुआत है। Paste the content of the spike. तो आप लोगों को लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था, यदि हम बात करें कंट्रोल के साथ F3 की, तो cut to the spike, cut to the spike का काम आप लोगों ने देखा हुआ लास्ट वीडियो में, और उसी के साथ इंसर्ट स्पाइक के लिए मैंने कंट्रोल शिफ्ट का यूज किया था। जो लोग डायरेक्ट इस लेक्चर को देख रहे हैं वो लोग पहले पुराना लेक्चर, इससे पहले जो कल बना था वो देख लें, ताकि उन लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो मैं इसमें टाइम न लेते हुए आगे बढ़ता हूँ। कट टू द स्पाइक के बाद आगे चलते हैं तो डिस्प्ले द बुक मार्क, ये वाला ऑप्शन आप लोग के लिए बहुत ज्यादा काम का है और एग्जाम पर्पज से विशेष रूप से बुक मार्क से रिलेटेड बातें पूछ लेते हैं। तो जिस प्रकार से आप कोई बुक रीडिंग करते हो और उस बुक रीडिंग करते समय आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग पेंसिल या पेन लेकर के बैठते हैं, कोई भी ऐसी मेन हेडिंग होती है या हेड, उसको आपको अंडरलाइन करना होता है तो आप उसको पेंसिल से या पेन से अंडरलाइन कर देते हैं। लेकिन जब सॉफ्ट कॉपी में वर्ड में आपने फाइल बना रखी हो और यहाँ पर आपको किसी बात को किसी दूसरे व्यक्ति से पूछना हो या आप ही को बाद में याद रखना है कि ये वर्डिंग या ये सेंटेंस या पैराग्राफ मुझे बाद में 100 पेज की फाइल है और 100 पेज की फाइल में पर्टिकुलर किसी एक पेज के ऊपर कोई वर्डिंग आपको याद रखना है, तो वो कैसे रखेंगे? तो वो याद करने का तरीका यहाँ पर बुक मार्क सिस्टम दे दिया है कि आपको याद नहीं रखना पड़ेगा, आप बुक मार्क को ऐड कर दें, वो याद रखेगा, आप जब उसको बोलेंगे वो आपको वहां पर ले जाएगा। जैसे फिलहाल मैंने कोई भी एक यहाँ से वर्डिंग उठाया है, जैसे बैकस्टेज, और कंट्रोल शिफ्ट के साथ में यहाँ पर जैसा आप देख पा रहे हैं F5, मैं F5 को प्रेस कर रहा हूं, कंट्रोल शिफ्ट F5 करने पर इसमें पहले से जो बुक मार्क है उसको डिलीट कर दिया। यहाँ पर मैंने अपने बुक मार्क का नाम, जो भी वर्डिंग थी आपकी वन टू थ्री फोर या एबीसीडी या जो भी आप चाहें, जैसे अभी एबीसी के नाम से मैं इसको बुक मार्क को ऐड कर देता हूँ, या ए ले लेता हूँ, फिर बी फिर सी, और इसको ऐड कर दिया। ये जो बुक मार्क ऐड हुआ है, अब भविष्य में एक कर दें, दो कर दें, दस कर दें, आपके हाथ में। मैं आगे बढ़ चुका हूँ। आगे बढ़ते हुए मैं लास्ट में आया। जब भी मैं दूसरे दिन आऊंगा, तीसरे दिन इसको ओपन करूंगा या थोड़ी देर बाद इसको देखना चाहता हूं कि मेरी जो बड़ी फाइल है उसमें सौ पेज भी हो सकते हैं, दो सौ भी हो सकते हैं। अब मुझे उस बुकमार्क को सर्च करना है तो मुझे खुद से यहाँ पर सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, याद नहीं रखना है। डायरेक्टली मैं वापस वही शॉर्टकट प्रेस करूंगा, कंट्रोल शिफ्ट के साथ F5। आपका बुकमार्क का जो हेडिंग आपने बुकमार्क नेम दिया था वो आपको दिखेगा और इसको जैसे ही आप गो टू करेंगे तो वो उस बुकमार्क तक आपको पहुंचा देगा। यहाँ पर जो सेटिंग होती है, जो सिस्टम होता है, आप देख पा रहे हैं आप लोग डायरेक्ट उस ऑप्शन तक पहुंच चुके हैं। तो एक ये सिंपल सा शॉर्टकट रहता है कि जब कभी भी आप लोगों को अपने इस पूरे पैराग्राफ में, आपके पूरे पेज पे या पूरे डॉक्यूमेंट्स में किसी भी हेडिंग को, किसी भी वर्डिंग को याद रखना हो तो आपको सिर्फ उसको सिलेक्ट करना है और कोई भी आप उसको नाम दे दे बुकमार्क में जाके वो उसको याद रखेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बड़ा सिंपल सा ऑप्शन है, इसलिए ज़्यादा इसमें वक्त नहीं लेते हैं। F6 switches to the previous document window when more than one document is open. जब एक या एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट आपके ओपन होते हैं तो एक से दूसरे डॉक्यूमेंट पे जाने के लिए आपको पहले भी बता चुका हूँ, कंट्रोल F6 का यूज करते हैं और प्रीवियस आने के लिए कंट्रोल शिफ्ट F6 का यूज करते हैं। जैसे एक फाइल तो मेरे पास ही ओपन है और मैं कंट्रोल N press करके यहाँ पर एक और फाइल ओपन कर लेता हूँ। अब ये मेरे पास फाइल नंबर टू है, तो ये दूसरी फाइल मेरे पास है। अब मुझे एक फाइल से दूसरी फाइल पे जाना है तो मैं कंट्रोल F6 का भी यूज कर सकता हूँ और कंट्रोल शिफ्ट F6 का भी। कंट्रोल F6 में गो टू नेक्स्ट होता है और इसमें गो टू प्रीवियस हो जाता है, बैकवर्ड में जाता है। तो one two three then three two one, इस टाइप से आप कंट्रोल एंड कंट्रोल शिफ्ट के थ्रू नेक्स्ट डॉक्यूमेंट और प्रीवियस डॉक्यूमेंट पे आसानी से जा सकते हैं। तो जब भी आपके वर्ड में एक से ज्यादा फाइलें ओपन हो तो आपको माउस उठा के उन फाइलों पर जा करके उसको यहाँ से सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट अपनी कंट्रोल की का यूज करें, डायरेक्ट हो जाएगा। चलिए F7 की बात करें तो update the link information in a Word source document, ये जो ऑप्शन होता है, जैसे कि आपको पहले भी बता चुका हूं कि यहाँ पर F9 और F11 मैंने शॉर्टकट छोड़ा हुआ है, तो वो इसलिए छोड़ा है कि लास्ट में जैसी फंक्शन की आपकी कंप्लीट होगी तो एक साथ F9 F11 का कॉम्बिनेशन बना हुआ है, तो वो सारे कॉम्बिनेशन आपको एक साथ सीखने को मिलेंगे। ऐसे ही इंफॉर्मेशन, लिंक्ड इंफॉर्मेशन को यहाँ पर सोर्स डॉक्यूमेंट वगैरह देखने के लिए यूज करते हैं। तो जब हाइपरलिंक ऑप्शन आप लोग सीखेंगे कंट्रोल के, उस समय पर आप लोगों को ये अपडेट सिस्टम समझ में आएगा। तो फिलहाल अभी इसको मैं आगे स्किप स्किप कर रहा हूं और आगे बढ़ रहा हूं। F8 control shift F8 से क्या तो बोलता है टर्न्स एक्सटेंड सिलेक्शन मोड।
On and off, extend selection को ऑन ऑफ करना। In the extend selection mode the arrow key extend the selection. ये जो सिस्टम है ये सिर्फ इतना सा, इस चीज को भी आप रट लीजिए। इसलिए रट लें कि अभी तक तो शायद आप लोगों को ये ऑप्शन पता हो, लेकिन जिन लोगों को ये ऑप्शन पता है उनको ये पता है कि इसका यूज करते हैं अल्टर के साथ माउस से ड्रैग करके, शॉर्टकट नहीं पता होता है। और ये आपको मैं डायरेक्ट शॉर्टकट बता रहा हूँ। अल्टर और ड्रैगिंग क्या होती है, तो ये ऑप्शन ऐसे काम आता है जैसे नोट्स आप लोगों के सामने बने हुए हैं। मैंने भी यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि नोट्स बनाए तो ऊपर से नीचे तक F1 से F12, F1 से F12 बार बार लिखना पड़ा। तो ये जो चीजें होती है, जब आपको पता है कि यहाँ भी F1 से F12 लिखना है, इसी F1 से F12 को नीचे भी लिखना है, उसके आगे का डेटा चेंज हो रहा है, तो क्या ऐसा कुछ हो सकता है कि ये जो F1 से F12 वाली सेटिंग है ये मैं डायरेक्ट कॉपी कर सकूं? तो अधिकतर लोग यही जानते हैं कि कॉपी करने के लिए शिफ्ट का यूज करते हैं। शिफ्ट को प्रेस करके यदि मैं सिलेक्शन आगे बढ़ाता हूं, एरो से डाउन एरो प्रेस करता हूं, तो ये पूरा सिलेक्ट होगा। अभी F1, F2, F3 press नहीं हो रहा है, वो तो आगे का मैटर भी ले रहा है। और आपको कह दिया जाए कि पर्टिकुलर सिर्फ F1 से लेकर F12 तक सारी हेडिंग्स कॉपी हो जानी चाहिए, सिलेक्ट हो जाना चाहिए, तो वो कैसे करेंगे? तो इस चीज के लिए या तो आप अल्टर को प्रेस करके माउस से ड्रैग कर दें, या फिर आप यहां पर कंट्रोल शिफ्ट के साथ F8 का यूज करें, तो आपका ये कॉलम सिलेक्शन हो जाएगा। करके देखते हैं। मैंने कंट्रोल शिफ्ट कीबोर्ड से प्रेस किया हुआ है, देन F8 प्रेस कर दिया। आप अपने कर्सर को देखें, थोड़ा सा लंबा हो गया है। अभी फायदा क्या मिला, मेरा माउस तो यहां पर है, मैं डाउन एरो से कर्सर को नीचे ले जा रहा हूं, आप देखें वहां पर मूवमेंट होती हुई दिखेगी। ये जो मैंने किया, और अब आप देखें ये जो सिस्टम चल रहा है कि अब मैं अपने हिसाब से, मुझे सिर्फ F हटाना हो तो मैं डिलीट कर सकता हूं, मुझे सिर्फ इतना ही लेना है तो भी मैं ले सकता हूं, इतना इतना ये आगे मैं बढ़ा सकता हूं। तो मैं इसको क्या कर लूंगा, यहीं से कंट्रोल सी से कॉपी, और जब भी कहीं भी जरूरत होगी, मैंने कॉपी कर लिया है डॉक्यूमेंट में, नेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे कंट्रोल F6 से चले जाता हूं, जैसे कि यहाँ पर आया, और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल we, तो वो पूरे F1 से F12 तक जो फंक्शंस मैंने वहां लिए वो सब यहाँ पर कॉपी हो जाएंगे। तो इस टाइप से आपके लिए काम आसान हो जाता है। कभी भी कोई भी व्यक्ति बोलता है तो आप लोगों के लिए बड़ा आसान है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आगे की तरफ, आप बीच में से भी, जैसे मैंने कर्सर को अपने बीच में रखा और अल्टर के साथ माउस से ड्रैग कर रहा हूं, तो आप देख पा रहे हैं आपको जितना भी हिस्सा यहाँ से ड्रैग करेंगे वो यहाँ से मिल जाएगा। और इन ऑप्शनों की आपको अक्सर जरूरत पड़ेगी, ये भूलना नहीं है। और एग्जामिनेशन में विशेष रूप से इस टाइप के क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, तो वहां पर आप लोग को इसको याद रखना है। इसको कॉलम सिलेक्शन के नाम से भी जानते हैं कि पर्टिकुलर कोई एक सिंगल कॉलम आपको सिलेक्ट करना है तो वो कैसे करेंगे, जबकि टेबल नहीं है, और कॉलम तो हमेशा रो कॉलम टेबल में ही होते हैं। यहाँ पर भी ये कॉलम दिया है पर ये कॉलम में कोई टेबल नहीं है, तब भी इसको कॉलम कहा जाता है। तो अल्टर को प्रेस कर रहा हूं और माउस से जैसे ही ड्रैग कर रहा हूं तो आप देख पा रहे हैं कि आप जितना भी चाहें उतना सिलेक्शन यहाँ से ले सकते हैं, जैसा कि विदाउट माउस हो रहा था। मैं वापस कर्सर को यहाँ रखता हूं, एक बार फिर से बताता हूं। कंट्रोल शिफ्ट F8 को प्रेस किया है मैंने और एरो से आराम से धीरे धीरे नीचे आ रहा हूँ और फिर इसको नेक्स्ट एरो, राइट एरो से प्रेस करके जितना चाहिए उतना एरिया में ले सकता हूँ। ये इस टाइप से कॉलम सिलेक्शन हो जाता है। तो आप लोगों को ये याद रखना है हमेशा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था, जिन लोगों को भी ये फाइल की ज़रूरत होती है तो मैंने अपनी फाइल बना रखी। वैसे तो आप लोग डेली नोट कर ही लेते होंगे, कोई परेशानी नहीं, लेकिन फिर भी आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप अपने ईमेल आईडी, आप यूट्यूब चैनल पे जो चैट बॉक्स है उसमें कमेंट्स में डाल दीजिएगा। तो कमेंट्स में आप अपने ईमेल आईडी लिख करके मुझे शेयर कर दें ताकि मैं आपको ये फाइल, पीडीएफ फाइल इसका जो रहेगा वो शेयर कर दूंगा, तो आपके पास इसके सॉफ्ट कॉपी में नोट्स आ जाएंगे। आगे बढ़ रहा हूँ, एफ नाइन, एफ इलेवन जो कि अभी हमको स्किप करना है, बाद में बताएंगे। एफ ट्वेल्व की बात करें तो डायरेक्ट लिखा हुआ प्रिंट टैब, तो display the print tab in the back stage view. तो जब कभी भी यहाँ पर हम बात करते हैं, जैसे ही मैंने कंट्रोल शिफ्ट के साथ एफ ट्वेल्व को प्रेस किया, F twelve, F twelve, F twelve, तो आप देख पाएंगे प्रिंट कमांड आ जाएगी। तो ये सिस्टम हम लोगों के पास होता है कि जब कभी भी हम बात करते हैं प्रिंट की तो आप लोगों को रटा होना चाहिए कि कंट्रोल पी से भी प्रिंट होता है। यहाँ पर यदि मैं बात कर रहा हूँ प्रिंट की, यहीं पर लिख देता हूँ लास्ट में, कंट्रोल प्लस पी। कभी भी कंट्रोल पी करेंगे तब भी प्रिंट आएगा और कंट्रोल शिफ्ट के साथ एफ ट्वेल्व करेंगे तब भी प्रिंट आएगा। तो ये शॉर्टकट आप लोगों को रटना होना चाहिए, दोनों चीज़ें, दोनों में से एग्जाम में कोई भी पूछा जा सकता है। चलिए, तो एक सिंपल सी कंडीशन थी, विशेष रूप से इसमें हमको याद रखना था, कट टू द स्पाइक और इंसर्ट स्पाइक आप लोग रट लें, पूछा जा सकता है। एफ फाइव बुकमार्क वाला ऑप्शन रटा होना चाहिए। देन इधर आप आ जाए नीचे तो F eight turns extend selection mode on and off. On and off दोनों ही करने के लिए आप लोगों को कंट्रोल शिफ्ट एट का यूज करना है। In the extend selection mode the arrow keys extend the selection. जब कभी भी एक्सटेंड करना है सिलेक्शन को तो एरो की का यूज आपको हमेशा करना पड़ेगा। तो एक्टिवेशन के लिए आपने एफ एट को भी पढ़ा होगा, याद हो तो, तो एफ एट जब प्रेस करते थे सिंगल टाइम तब भी एरो की उस सिलेक्शन को एक्सटेंड करती है, और कंट्रोल शिफ्ट एफ एट से भी एक्सटेंड सिलेक्शन होता है। तो दोनों में अंतर क्या है कि वो वहां पर पूरा सिंगल लाइन पे चलता है और ये यहाँ पर आपका पूरा कॉलम वाइज चलता है, तो ये ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट नीचे चलते हैं, अल्टर फंक्शन की इसकी बात करें तो जैसा आप देख रहे हैं एफ वन एफ टू से कुछ नहीं है, लेकिन एफ थ्री की बात करें तो आप लोगों को अच्छे से याद होगा, एफ थ्री मैं पहले ही आप लोगों को बता चुका हूं जब फंक्शन की आपने पढ़ी थी कि एफ थ्री से इंसर्ट ऑटो टेक्स्ट एंट्री होती है और उसी को क्रिएट करने के लिए अल्टर एफ थ्री करते हैं। तो ये वाला ऑप्शन आप लोगों का पहले हो चुका है और इसको भी मैंने आपको विशेष बताया था कि ये आपके बार बार काम आने वाला है, तो इस ऑप्शन को भी भूलना नहीं है। गवर्नमेंट सेक्टर हो या प्राइवेट सेक्टर, जहां भी प्रोफार्मास पहले से बने रहते हैं उसको डायरेक्ट एंट्री करने के लिए आप लोग क्रिएट ऑटो टेक्स्ट का यूज करते हैं, तो इसको भी कभी भूलना नहीं है। अल्टर एफ फोर की बात करें तो बोल रहा है एग्जिट और क्लोज एप्लीकेशन प्रोग्राम। तो यहाँ पर जब भी आपके कोई एप्लीकेशन हो, जो भी प्रोग्राम है उसको क्लोज करने के लिए या एग्जिट करने के लिए हमेशा अल्टर एफ फोर का यूज करते हैं। जैसे मैंने विंडो ई से माई कंप्यूटर ओपन कर लिया, ये एप्लीकेशन मेरे सामने है और मैं जैसे ही यहाँ पर अल्टर एफ फोर करूंगा तो आपकी जो इस यहाँ सामने दिख रही एप्लीकेशन है वो क्लोज्ड हो जाएगी। इस टाइप से आप किसी भी एप्लीकेशन को क्लोज कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सामने यदि इसको भी अल्टर एफ फोर कर देता हूं तो ये भी बंद हो जाएगा। तो कभी भी शटडाउन के लिए भी हम अल्टर एफ फोर का यूज करते हैं, याद रखना है। F five restore all open windows, जो भी ओपन विंडोज है उसको रिस्टोर करने के लिए यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट के सॉरी अल्टर के साथ F5 का यूज करते हैं। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर अल्टर के साथ F5 किया, आप देख पा रही हैं रिस्टोर हुआ। देन अल्टर F10 कर दूंगा तो यहाँ पर जो सिस्टम सॉरी यहाँ पर जो सिस्टम आप लोगों का चलेगा वो मैक्सिमाइज के लिए यूज होता है। तो एक छोटी सी जो जानकारी मैं यहाँ पर आप लोगों को देना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये जो वर्जन में चला रहा हूं ये है 2019। आप लोग जब 2007, अधिकतर लोगों के पास 2007 होगा या 10 होगा, तो उसमें कंट्रोल के साथ F5 और कंट्रोल के साथ F10, F5 restore के लिए और F10 मैक्सिमाइज के लिए यूज होगा। ऐसे ही अल्टर के साथ F5 और अल्टर के साथ F10 भी रिस्टोर और मैक्सिमाइज के लिए यूज होगा। देन कंट्रोल के साथ डायरेक्ट F10 और F10 प्रेस करने पे भी रिस्टोर और मैक्सिमाइज होगा। अल्टर के साथ F10 और F10 प्रेस करने से रिस्टोर और मैक्सिमाइज दोनों होगा। पर जो एक्सटेंडेड वर्जन है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं 2019 पे मैं काम कर रहा हूं, तो यहां पर अल्टर के साथ F5 करने पर ये रिस्टोर तो होता है, लेकिन जब मैक्सिमाइज की बात करता हूं तो ये मैक्सिमाइज कंट्रोल के साथ F10 से होता है और कंट्रोल F10 कॉमन की है उसको रिस्टोर करने और मैक्सिमाइज करने के लिए। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना, ये एक्सटेंडेड वर्जन में इन ऑप्शनों का थोड़ा सा ये चेंजेस है, तो इसको आप लोग भूलिएगा नहीं। एक बार फिर से दोहरा रहा हूं कि जब हम एक्सटेंडेड वर्जन, जैसे कि मान लीजिए 2013 से ऊपर जो वर्जन हैं, तो उसमें ये फंक्शन की थोड़ी सी चेंज हो गई है। तो यहाँ पर आप पुराने वर्जन पे यदि काम कर रहे हैं, 7 हो या 10 हो या 13 हो, तो वहां पर अल्टर और कंट्रोल दोनों के साथ ही F1, F5 और F10 जो है वो रिस्टोर और मैक्सिमाइज का काम करते हैं। लेकिन एक्सटेंडेड वर्जन में 16 में या 19 में या इससे ऊपर वो लोग इन इसमें आपका थोड़ा सा कीज कॉम्बिनेशन चेंज हो गया है। तो कभी भी कोई की आप यूज करें रिस्टोर के लिए या मैक्सिमाइज के लिए और वो आपके वहां पर वर्किंग ना करे, तो आप समझ जाइएगा कि ये वर्जन के कारण हो रहा है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
F6 moves from an open dialog box back to the document for dialog boxes that support this behavior. एक ये जो ऑप्शन है, जब कभी भी आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी डायलॉग बॉक्स पे काम कर रहे होते हैं, डायलॉग बॉक्स किसे कहते हैं, जैसे मैंने कंट्रोल एफ किया फाइंड के लिए, तो जब मैं मुझे फाइंड कुछ करना होता था, अब इसमें अधिकतर हमारे सारे वर्जन में सामने आप लोगों के पास एक डायलॉग बॉक्स विंडो आएगी फाइंड के लिए, जैसे यहाँ पर नेविगेशन अलग से दिया है, मैं इसको फिलहाल हटा देता हूँ। डायलॉग बॉक्स लाने के लिए हम और क्या कर सकते हैं, कंट्रोल एच किया मैंने रिप्लेस, अब देखिएगा आप लोग, तो यहाँ पर कंट्रोल एच करने पर find replace and go to, ये डायलॉग बॉक्स सामने ओपन हुआ है। डायलॉग बॉक्स क्या होते हैं, तो एक शॉर्ट विंडो होती है जिसमें कि मिनिमाइज और रिस्टोर जैसे ऑप्शन नहीं होते हैं, यहाँ डायरेक्टली क्लोज दिया हुआ रहता है, हेल्प दिया हुआ रहता है। ये आपका डायलॉग बॉक्स है। तो ये जो डायलॉग बॉक्स है, आप इस डायलॉग बॉक्स पे वर्किंग कर रहे हैं, अब यहां से आपको पीछे जाना है, मतलब डायलॉग बॉक्स तो सामने ऊपर रहेगा लेकिन इसको भी हाइड नहीं करना है, एस्केप नहीं करना है और फिर डॉक्यूमेंट पर पीछे काम करना है। तो इस काम को करने के लिए जनरली तो यही होता है कि हम इसको पहले हटा दें, देन फिर डॉक्यूमेंट पर वर्किंग कर पाए। तो इन्होंने एक ऑप्शन, एक शॉर्टकट निकाल रखा है, कंट्रोल शिफ्ट आपका अल्टर के साथ F6, कि यदि आप सामने किसी डायलॉग बॉक्स पर वर्किंग कर रहे हैं और आपको पीछे की तरफ जाना है, तो जैसे ही आप अल्टर के साथ F6 प्रेस करेंगे, आपका जो कर्सर होता है वो आप देख पाएंगे कि पीछे की तरफ ब्लिंक कर रहा है। तो डायलॉग बॉक्स आपका हटा भी नहीं है और आप पीछे की तरफ काम कर रहे हैं। तो इसको बगैर यहां से स्कैप किए आप लोग अपने पीछे वाले डॉक्यूमेंट्स पर कोई भी काम कर सकते हैं। ये इस टाइप से वर्किंग करता है। तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, ये एक ऐसी चीज होती है जो कि बहुत रेयर याद होती है सभी को, तो आप लोग को इसको करके देखना है। आप जैसे ही अल्टर के साथ F6 करें, बाहर एक बार क्लिक कर दें, आपका कर्सर आ जाएगा। इसको हटाता हूं मैं अभी फिलहाल, आगे बढ़ते हैं। F7 go to next misspelling. अब देखने में तो ऑप्शन मेरे ख्याल से तो सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, पर फिर भी मैं विशेष रूप से बीच बीच में आप लोगों को थोड़ा सा जोर दे के बोलता ही हूं कि इसको आपको विशेष याद रखना है। ऐसे ही ये F7 भी है, go to next misspelling. Practically ये बात यदि करूं मैं तो प्रैक्टिकली इस ऑप्शन को आप लोगों को हमेशा याद रखना है। क्यों याद रखना है? क्योंकि अधिकतर लोगों को ये दिक्कत आती है। मैं यहाँ पर एक छोटा सा काम कर रहा हूँ, एक कंट्रोल एन से न्यू डॉक्यूमेंट लिया, ये डॉक्यूमेंट पे मुझे कुछ लिखना था तो मैंने जल्दी जल्दी से यहाँ पर टाइप कर दिया, गैलेक्सी कंप्यूटर इंस्टीट्यूट Dewas 21 या 32 मोती बंगलो मेन रोड Dewas, और इस टाइप से मेरा काम चल रहा था। मैंने वापस से यहाँ पर लिखा आ, मशीन प्रोडक्ट और इनवॉइस, ऐसे करके कुछ कुछ कर रहा हूं तो पता चला कि मैंने कुछ तो सही स्पेलिंग लिखी और कुछ जल्दी जल्दी में गल, गलत कर दिया। तो जब आप लोग मिस्टेक करते हैं तो इस मिस्टेक को सुधारने के लिए अक्सर 99% लोग या बोल दूं 100% लोग जो काम करते हैं वो ये कि वो उस स्पेलिंग पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे माउस से, राइट क्लिक करने पर लिस्ट ओपन होगी, उसमें वो अपनी स्पेलिंग ढूंढेंगे कि यहाँ पर वो जो चाहते हैं वो स्पेलिंग है तो ठीक, नहीं तो उसको इग्नोर कर देंगे। ये सिस्टम चलता है। तो यहाँ पर इस शॉर्टकट का कहना है कि आपको इधर उधर माउस से यहाँ वहाँ इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। आप लोग डायरेक्टली क्या करें, अल्टर के साथ F7 कर दें। पूरा डॉक्यूमेंट कितनी बड़ा हो, जैसे मैं इसको हटा देता हूँ अभी आप लोगों के सामने इक्वल्स टू हमारी जो कमांड है, आप लोगों को सिखाया था कि यदि जब पैराग्राफ बहुत सारा लेना हो तो मैंने बोला पांच पैराग्राफ चाहिए दस दस सेंटेंसेस वाले। तो जैसे ही मैंने एंटर किया तो आप लोगों के सामने बहुत सारा मैटर लिखा हुआ आ गया, देख पा रहे होंगे आप। अब ये जो कंडीशन है पांच पैराग्राफ है मेरे पास, तो मैं इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक एक एरर निकालता हूं। एक एरर यहां पर कर दिया, एक एरर मैंने यहां कर दिया है, एक एरर इधर कर दिया है, इस टाइप से अलग अलग जगह पर अलग अलग कुछ कुछ एरर्स हैं। अब होगा तो यही कि आप लोग एक एक एरर पर जाएंगे, ढूंढेंगे कहाँ कहाँ पर मैंने मिस्टेक किया हुआ है। तो ये कहता है आपको इतनी मगजमारी करने की जरूरत नहीं है, आपका कर्सर कहीं भी हो, अभी मेरा कर्सर यहाँ पर है, आप अल्टर के साथ F7 करें। जैसे ही मैंने अल्टर F7 किया तो आप देखें गो टू नेक्स्ट मिस स्पेलिंग, जो भी मिस स्पेलिंग है वो खुद वहां पर गया। उसने बताया प्रूव लिखना था, हमने कहा हाँ बिल्कुल यही करना था, PROV, वो हो गया। फिर अल्टर F7 किया, तो जैसे ही अल्टर F7 किया आप देखें सेकंड स्पेलिंग मिस्टेक जो थी उस पर खुद ही गया, कोऑर्डिनेट लिखना था तो हमने कहा हाँ यही लिखना है। फिर वापस अल्टर F7 किया तो फिर से नेक्स्ट मिसस्पेलिंग पे गया। ये जो सिस्टम चल रहा है इसका कि अल्टर F7 आप कर रहे हैं और वो खुद से स्पेलिंग ढूंढ ढूंढ के कि कहां पर गलत किया हुआ है वो नेक्स्ट, आप जैसे यहाँ पर प्रूव लिखा था तो अल्टर F7 फिर से किया मैंने, तो बता रहा है प्रूव लिखना है, तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल लिखना है। फिर अल्टर F7 कर रहा हूं, तो इस टाइप से लास्ट में spelling and grammar check is complete, अब कंप्लीट हो चुका है, अब कोई गलती नहीं। तो आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें आप लोगों को किसी पेज पर जाकर के ढूंढने की, सर्च करने की जरूरत नहीं है। आप अल्टर F7 करिए, वो खुद से अपनी स्पेलिंग जहां भी ग्रामेटिकल और स्पेलिंग मिस्टेक होगी खुद आगे बढ़ेगा, जाएगा और उसको ढूंढ करके आपके सामने लेकर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये ऑप्शन याद रखना ही है। पैराग्राफ को अब यहीं रहने देता हूं, कंट्रोल F6 से मैं नेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर चले जाता हूं, वापस इधर आ गए। एक ऑप्शन दिया है रन मैक्रो डायलॉग बॉक्स, तो मैक्रो रन कैसे होता है ये सेकेंडरी ऑप्शन है। इसके पहले मैक्रो बनता कैसे है वो सीखना पड़ेगा। तो जब आप मेन्यू पढ़ेंगे तो मेन्यू में आप लोगों को मैक्रो बनाना सिखाएंगे। उस समय पे आप लोगों को जब मैक्रो बनाना याद हो जाएगा तब आपको मैक्रो डायलॉग बॉक्स से ये रन करना याद होगा। तो फिलहाल तो आप रट लें कि F8 से मैक्रो रन होता है। आगे बढ़ता हूं, F9 और F11 हमेशा की तरह अभी कोई वर्किंग में नहीं आना है। आगे बढ़ेंगे, F12 से कुछ है नहीं, और इधर भी विजुअल बेसिक एप्लीकेशन एडिटर को ओपन करने के लिए यहाँ पर अल्टर F11 का यूज होता है, तो इसको फिलहाल अभी आप ब्रेक कर दीजिएगा, स्किप कर दीजिएगा। आगे बढ़ता हूं। तो अभी फिलहाल अभी अपने पास समय है अच्छा खासा। मैंने कंट्रोल की कंट्रोल शिफ्ट के फंक्शन भी आपको पढ़ा दिए, अल्टर के फंक्शंस भी पढ़ा दिए, कुछ कुछ ही थे इसलिए ज्यादा समय नहीं लगा। तो हम कोशिश करें कि अल्टर के अल्टर और शिफ्ट भी कंप्लीट कर लेते हैं। इसमें भी कुछ चार पांच चीजें ही समझने की, तो इस लेक्चर में हमारा लगभग फंक्शन की शॉर्टकट कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको आज हम कंप्लीट कर लें ताकि कल के लेक्चर में हम लोग कंट्रोल के साथ ए टू जेड जितने भी अल्फाबेट्स अपने होते हैं वो सारे पढ़ें। चलिए अल्टर शिफ्ट फंक्शन की इसकी जब बात करते हैं तो बोलता है F1 से move to the previous field, और फील्ड वर्ड आ जाए तो समझ जाओ F9, F9 और F11, तो फील्ड अभी हमको छोड़ना है, उसी फील्ड का F9 का ये नेक्स्ट ऑप्शन है। सेव द डॉक्यूमेंट, तो आप लोगों को पहले ही बताया था कि कंट्रोल एस से भी फाइल सेव होती है, और यहाँ पर एक नया शॉर्टकट आप लोगों के लिए दिया, उधर शिफ्ट F12 से भी फाइल सेव होती थी। आप अब तो मेरे ख्याल से रट लिया होगा आपने कि सेव करने के लिए कंट्रोल एस का यूज किया जाता है, सेव करने के लिए ही शिफ्ट F12 का यूज किया जाता है। कई लोगों के दिमाग में आता है F12 का यूज करते हैं, पर F12 सेवेज था और शिफ्ट F12 जो है वो सेव ऑप्शन है। तो यहां पर सेव के लिए तीसरा एक और शॉर्टकट हो गया अल्टर शिफ्ट के साथ F2। जब भी अपनी फाइल को सेव करना हो तो अल्टर शिफ्ट और F2 करें, क्योंकि हमारी फाइल ऑलरेडी सेव है तो इसको सेव नहीं कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, F3, F4, F5, F6 कुछ नहीं, F7 पर चलें तो यहां पर दे रहा है क्या, in Word 2013 and newer display the translator task pane. ये बड़ा अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए, आप लोग इसका यूज करेंगे तो बड़ा मजा आएगा। बोल रहे हैं यहाँ पर कि रिसर्च ऑप्शन आप लोगों के लिए आता है, सर्च के लिए आता है ये, और ये एक प्रकार का ट्रांसलेटर है। कैसा ट्रांसलेटर है, तो कोई भी मीडियम हो आपका, हिंदी हो तो अच्छी बात है, इंग्लिश हो तो भी अच्छी बात है। मैंने यहां पर जैसे ही अल्टर शिफ्ट के साथ F7 प्रेस किया, आप लोग देखें आपके सामने यहां पर रिसर्च टास्क पेन एक्टिव हो चुका है। तो ये जो ट्रांसलेटर है क्या काम करेगा, जो भी वर्ड आप लोग यहां पर लिखेंगे या जो वर्ड आप लोग अपने माइक से यहां पर बोलेंगे वो सब कुछ यहां पर ऐड करता है। हिंदी में हो तो इंग्लिश में कर देगा, इंग्लिश में हो तो हिंदी में कर देगा। आप में से अधिकतर लोग जानते हैं आजकल ये जो काम है गूगल कर रहा है, तो क्योंकि हमको तो काम वर्ड में करना है तो ये वर्ड में डायरेक्ट काम करने का ऑप्शन दिया हुआ है। तो मैंने यहाँ पर लिखा, अभी दिख रहा है सेटिंग में, ऊपर मैंने यहाँ पर इंग्लिश लगा रखा है और यहाँ नीचे हिंदी लगा रखा है। तो जब मैं यहाँ पर कुछ लिखता हूं, जैसे मैंने लिखा I am a teacher, तो यहां पर यह बताएगा मैं एक शिक्षक हूं। तो बहुत ही इजी सा ऑप्शन है। आप लोग अपने हिंदी या इंग्लिश के जब नोट्स बनाने की बात करते हैं तो जो हायर वर्जन है, जैसे 2013 में भी ये ऑप्शन है, 13 के बाद 16 में मिलेगा, 16 के बाद 19 में भी मिलेगा और ऑफिस 365 में भी मिल जाएगा। तो ये ऑप्शन एक्टिवेटेड होता है। आप लोग या तो गूगल ट्रांसलेटर के माध्यम से करें या आप तो वर्ड में ही डायरेक्ट दिया है, तो इससे अच्छा और क्या ऑप्शन होगा। आप हिंदी में लिखेंगे तो इंग्लिश में कर देगा, इंग्लिश में लिखेंगे तो हिंदी में कर देगा।
और भी कोई लैंग्वेज में करता है क्या, तो आप यहाँ क्लिक करिए, वो बता देगा दुनिया भर की जितनी भी लैंग्वेजेस होती हैं वो सभी लगभग उसने दी हैं। तो इतनी लैंग्वेज है इसके पास, आप किसी भी लैंग्वेज से किसी में भी कर सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं आएगी। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए मैक्रो की बात हो रही है F9 से, फिलहाल स्किप करें, अभी फिलहाल याद भी ना रखें चलेगा। F10 की बात करें तो बोल रहा है अल्टर शिफ्ट के साथ डिस्प्ले द मेन्यू और message for available actions, for example pasted text और एन ऑटो करेक्ट चेंज। जब ऑटो करेक्ट चेंज की बात होती है तो इस काम को करने के लिए यहाँ पर इस चीज का यूज होता है। फिलहाल यदि आप लोग इस शॉर्टकट को यूज करके देखेंगे तो ये ऑप्शन चलेगा नहीं, तो इसकी ऑटो करेक्ट सेटिंग होती है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा किस टाइप से होती है, कैसे होती है। आप इसको भी याद रखें तो भी ठीक है, नहीं रखेंगे तो भी कोई परेशानी नहीं। एग्जाम पर्पज से आने वाले चीजों के लिए मैं आप लोगों को अलग से बता ही रहा हूं कि उनको याद रखना है, इसको याद ना भी रखें कोई दिक्कत नहीं आएगी। F11 की बात हो रही है तो प्रिंट ऑप्शन फिर से दिया, अभी थोड़ी देर पहले ही आपने पढ़ा था, याद भी होगा शायद आप लोगों को कि प्रिंट के लिए क्या करना है। तो कंट्रोल पी कमांड तो आपके पास प्रिंट के लिए होती है, और कंट्रोल पी के बाद आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक शॉर्टकट और बताया था कि यहाँ पर आप लोग कंट्रोल शिफ्ट के साथ पी का यूज करते हैं तो भी आप लोग का प्रिंट ऑप्शन चलेगा। तो कंट्रोल पी हो गया, कंट्रोल शिफ्ट पी हो गया, और साथ में लास्ट ऑप्शन हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं कि कंट्रोल आपका अल्टर शिफ्ट के साथ F11 से भी प्रिंट टैब काम करती है। तो जैसे ही आप ये काम करेंगे, यहाँ पर शॉर्टकट में प्रेस कर रहा हूं तो प्रिंट ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। लास्ट ऑप्शन है आप लोग लोगों का F12 अल्टर शिफ्ट के साथ। तो ये बोल रहा है select the table of content button in the table of contents container when the container is active. तो जब भी table of content, table of content को एग्जामिनेशन में टेबल ऑफ कंटेंट के नाम से नहीं पूछा जाता, ये रट लेना, इसको पूछने का तरीका होता है टीओसी से आप क्या समझते हैं। जब एग्जाम में आप लोगों से पूछा जाएगा तो क्या बोलेंगे, इस टाइप से बोलेंगे टीओसी, इस टाइप से लिखा हुआ आएगा कि ये टीओसी से आप क्या समझते हैं। तो आप टीओसी लिखा हुआ ऐसा आ जाए तो आपके लिए तो वो टू और सी लिखा हुआ या आप जो भी उसको पढ़ें तो इसको याद रखेगा, ये है टेबल ऑफ कंटेंट। ऐसे ही टेबल ऑफ कंटेंट के बजाय यदि ए लगा दिया तो टेबल ऑफ अथॉरिटी, यदि टीओएफ लगा दिया तो टेबल ऑफ फिगर। ये तीन ऑप्शन होते हैं, टीओए, टीओसी और TOF, table of authority, table of content और टेबल ऑफ फिगर। इस तरह से तीन ऑप्शन चलते हैं। ये क्या होते हैं, जब रेफरेंस पढ़ाया जाएगा तब आप लोगों को यहाँ सामने दिख रहा है रेफरेंस मेन्यू, तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूं आपकी जानकारी के लिए, क्योंकि बीच बीच में मैंने कुछ ऑप्शन आप लोगों को नहीं बताया तो कई लोगों के दिमाग में ऐसा भी आ सकता है शायद क्या मालूम इनको याद नहीं है तो ये अभी छुड़वा रहे हैं या स्किप करवा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं याद होगा तो मैं डायरेक्ट बोल दूंगा मुझे नहीं आता, कोई परेशानी नहीं है उसमें मुझे बोलने में, पर जो चीजें याद है और जो बाद में आप लोगों को लिंक है एक दूसरे से ऑप्शन, तो एक ऑप्शन को सीखने के लिए उससे पहले दूसरा ऑप्शन आपको सीखना जरूरी है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं मैंने रेफरेंस पे क्लिक किया हुआ है, तो जो मैं बात बोल रहा हूँ टेबल ऑफ कंटेंट की वो आप लोगों को बकायदा यहाँ पर मिलेगा। फिर मैंने आपको बोला टेबल ऑफ कंटेंट के बाद टेबल ऑफ फिगर होता है, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि यहाँ पर इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर दिया हुआ है। तो टेबल ऑफ फिगर के बाद बोला अथॉरिटी भी होता है, तो इंसर्ट टेबल ऑफ अथॉरिटी भी मिलेगा। तो ये जो चीजें होती है T O F, T O A, T O C, ये सब आपको रेफरेंस में पढ़ने को मिलेगी। अब डायरेक्ट यदि मैं सोचूं कि यहां पर आपको बता दूं तो इस चीज को बताने के लिए रेफरेंस याद होना जरूरी है। बगैर रेफरेंस मतलब इस ऑप्शन तक पहुंचने के लिए सबसे पहले आप लोगों को इसमें कैप्शन ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले कैप्शन इंसर्ट करना पड़ेगा। कैप्शन इंसर्ट करने के बाद यहां दिख रहा है आपको इंसर्ट कैप्शन, तो पहले कैप्शन को इंसर्ट करोगे, कैप्शन इंसर्ट करने के बाद उसको मैनेज सोर्स में क्लिक करोगे, मैनेज सोर्स करने के बाद फिर ये ऑप्शन आप लोगों के वर्किंग में आएंगे, उससे पहले नहीं आएंगे। तो ये लंबा प्रोसेस है, उसको पूरा हम एक साथ पढ़ेंगे, इसलिए अभी फिलहाल इसको मैं छोड़ रहा हूं, स्किप कर रहा हूं। तो आप लोग ज्यादा लोड ना लें, जैसे जैसे पढ़ाते जाएं वैसे वैसे आप पढ़िएगा, आप लोगों को मजा आएगा। तो खुशी की बात यह है कि आप लोगों के फंक्शन की शॉर्टकट कंप्लीट हो चुके हैं। आपको यदि इसमें से कोई ऑप्शन नहीं आता है, कोई ऐसा ऑप्शन जो मेरे समझाने के बाद भी नहीं आ पा रहा है, तो आप YouTube channel Galaxy Education Hub Dewas पर जाकर के वहां पर जो कमेंट्स बॉक्स होता है उसमें आप अपना क्वेश्चन टाइप कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को मैं चेक कर लूंगा। यदि आप ऐसा लगता है कि हाँ वाकई में ये चीज समझाने वाली है तो मैं आप लोगों को वापस से एक बार ये रिवाइज करवा दूंगा। तो आज इस सेशन को यहीं कंप्लीट करते हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। कल आप लोगों को मैं नेक्स्ट आपका कंट्रोल की शॉर्टकट और कंट्रोल शिफ्ट की शॉर्टकट्स, कंट्रोल के साथ ए टू जेड और उसके बाद बहुत सारी और अल्फाबेट्स के बाद भी सिंबल्स होते हैं जो कि कंट्रोल के साथ काम करते हैं। कंट्रोल शिफ्ट के साथ सारे alphabets A to A to Z, then कई सारे सिंबल्स, तो वो सब हम लोग करेंगे। चलिए, धन्यवाद।